नमस्कार सर।
नमस्कार।
सर, क्या नाम है आपका?
मेरा Rajendra Singh सुपियाल।
राजेंद्र जी, आप कहाँ से हैं?
मैं उत्तराखंड के Almoda डिस्ट्रिक्ट के बाड़ीछीना कस्बा पड़ता है, वहाँ से बिलोंग करता हूँ।
राजेंद्र जी, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा आपने कब ली?
सर, मैंने सन 24 सितंबर 2013 को मैंने संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा ली।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने से पहले आप क्या भक्ति साधनाएँ करते थे?
भक्ति में शिव जी की साधना करता था, बस शिव जी के ही जो मंत्र हैं, ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिं पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनान् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्, यही जप करता हूँ, ओम नमः शिवाय का जाप करता था।
तो फिर क्या कारण बना कि आप संत रामपाल जी महाराज की शरण में आए?
एक दिन ऐसा हुआ कि मेरे पिताजी की तबीयत बीच में ख़राब हो गई थी, मैं दिल्ली एम्स ले गया उनको। एक दो महीने के बाद जब उनका स्वास्थ्य ठीक हो गया तो मेरे घर वालों ने कहा कि भाई तुम तो करते अपनी देवी देवताओं की पूजा करूँगा, बैसी लगाऊँगा, जागर की पूजा करूँगा, ये करूँगा वो करूँगा। तो मेरी वाइफ ने कहा कि भाई तुम कुछ करते क्यों नहीं हो? तो मैं अपने हमारे गांव में शिव जी का मंदिर है, वहाँ मैंने एक गेट बनाया, उसमें घंटी चढ़वाई। घंटी चढ़वाने के उपरांत लोगों ने कहा भाई तूने बहुत अच्छा काम किया है, कुछ यहाँ पर एक रामायण कर ले, अखंड रामायण कर दे। मैंने कहा यार इतना कौन मैनेज करेगा, ये दारू वारू के शौकीन थे। लोगों ने कहा कुछ पार्टी कर ले, तो मैं तो तीन चार हज़ार रुपये दे दिया उनको। तो बैठे तो सब लोगों ने बधाई दी, यार तुमने बहुत बढ़िया गेट बना दिया, ये है वो है करके। तो हमने भी लगाई, दारू वारू पी के हमें घर को चले गया। तो मैं उस दिन जब बहुत अपने अं-, अं-, अंतरात्मा से खुश हुआ कि मैंने भगवान के लिए कुछ किया। बट जिस उस दिन ऐसा हादसा हुआ कि मेरे साथ कि मेरे कन से साधना चैनल लग गया। साधना चैनल लगने पर संत रामपाल जी महाराज ने कहा कि कौन ब्रह्मा का पिता है, कौन विष्णु की माँ, शिव जी का दादा कौन है, हमको दे बता। कृपया यह सत्संग सुनने के लिए, प्रवचन सुनने के लिए संत रामपाल जी महाराज के प्रवचन सुनिए। लेकिन मुझे बहुत गुस्सा आया कि शि-, हमारे भगवान शिव जी को एक संत कह रहे हैं कि उनके दादाजी कौन है। तो मेरा जो नशा था वो तो मैं ख़त्म हो गया, लेकिन मैं सुनने लग गया उसको। संत रामपाल जी महाराज को सत्संग सुना जब छः महीने, तो दास के कहने से रहा नहीं गया, मैं सीधे बरवाला चले गया। Almoda से बरवाला जाने में पाँच दिन लग गए, पूरे रास्ते पर शराब पी। पाँच दिन में हम Almoda से हम सतलोक ashram बरवाला में गए। वहाँ संत रामपाल जी महाराज से 24 सितंबर 2013 को हमने नाम दीक्षा ली।
संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद क्या आपको कोई लाभ भी मिले?
जी हाँ, काफ़ी लाभ मिले। मैं ब्लड प्रेशर की गोली खाता था डेली, वो मेरा बंद हो गया, मेरा ब्लड प्रेशर नॉर्मल आ गया। सर, हम सुबह नौ बजे जब हम घर से निकलते थे तो हमारा बाड़ीछीना पड़ा पड़ता था, वहाँ एक क्वार्टर तो हम मार ही लेते थे। उसके बाद दिन भर का पूरा हमारा यही सीजन, ये सिस्टम चलता था कि हम पूरा शाम तक हमारी एक बोतल डेढ़ बोतल हो जाती थी। ग्यारह बजे रात हम वापस घर पहुंचते थे। पूरे घर वाले हमसे परेशान थे, माता पिता हमसे बड़े रुष्ट थे।
मेरी वाइफ बहुत परेशान थी, लेकिन मालिक की ऐसी रजा हुई संत रामपाल जी महाराज की कि 24 सितंबर के बाद मैंने आज तक न बीड़ी को हाथ लगाया, न सिगरेट पिया, न गुटखा खाया, न शराब पिया।
सर, संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेने के बाद आपको बहुत सारे लाभ मिले, तो जो दर्शक आज आपको टीवी पर देख रहे हैं और वो भी संत रामपाल जी महाराज से नाम दीक्षा लेना चाहते हैं तो कैसे ले सकते हैं?
आज पूरे हिंदुस्तान में जो है जितने भी स्टेट हैं हमारे स्टेट के हर ज़िलों में जो है नामदान केंद्र खुले हैं। टीवी में पीली पट्टी आती है, उसमें ashram का नंबर है और आप जो भी भक्त, जो भी जन उस नंबरों पर फ़ोन करके जो भी भगत आत्मा, जगत आत्मा नाम लेना चाहते हैं तो उस, उसमें उन नंबरों पर कॉल करके नाम दीक्षा ले सकते हैं।
धन्यवाद जी।
सर साहब।